दोस्तों कैसे हैं आप सब? Olympia ख़त्म हुए अभी छः दिन से ज़्यादा हो चुके हैं और अब हमारे पास एक नई जर्नी है आगे बढ़ने के लिए, यानी बहुत सारे नए नए अपडेट्स हैं और चीज़ें काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है अब से चौदह दिन बाद। इसके अंदर सबसे पहला जो अपडेट निकल के आता है वो आता है seven time Mister Olympia the great Phil Heath के ऊपर। अभी देखो phil Heath ने ना रिसेंटली अपनी ये फिजिक दिखाई है और फिल अगर कुछ दिखाते हैं तो इसका मतलब उस पर कमेंट होने पक्की बात है, उसके ऊपर कई सारी तरह की बातें होनी बिल्कुल जायज़ बात है। और यहाँ पर हमें ये इस तरीके से एक मिरर सेल्फी लेते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके अंदर हम ये देख सकते हैं कि phil Heath के पास एक ठीक ठाक साइज अभी भी है इनके शोल्डर्स में, इनकी चेस्ट में। बाइसेप ट्राइसेप तो इनके कभी जाने ही नहीं वाले, मतलब सौ साल के भी हो जाएंगे तब भी इनके ट्राइसेप्स इतने ही बड़े रहेंगे जितने अभी हैं, और फोर आर्म्स भी। तो फिल के पास सारे साइज सब चीज़ें बहुत ज़बरदस्त दिख रही हैं। चवालीस साल के phil Heath बहुत ही फिट दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हमेशा ही गौर करे जाने वाली एक बात रहती है और वो आता है इनका मिड सेक्शन। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इनका मिड सेक्शन कितना ज़्यादा वाइड हो चुका है। एक तो पहली चीज़ देखो, एज वाली बात तो होती है कि एज के साथ साथ ये मिड सेक्शन एक ऐसी चीज़ है जो फैलती फैलती है, लेकिन phil Heath का मिड सेक्शन सिर्फ एज के कारण अभी नहीं फैलना शुरू हुआ। इनका मिड सेक्शन तो 2016 के बाद ही फैलना शुरू हो गया था, जब इनका गट निकलना शुरू हुआ पहले, और बाद में जाकर के इनकी वेस्ट भी वाइड होने लग गई। अभी ये मिड सेक्शन एक ऐसे पॉइंट पे है जिसको हम बोल सकते हैं ब्लॉकी, ये काफ़ी ज़्यादा चौड़ा है। साथ ही साथ फिल की कई सारी मल्टीपल हर्निया सर्जरीज होने के कारण इनके एब्स की शेप काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। लोअर एब्स इनके कम्प्लीटली डिसओरिएंटेड हो चुके हैं, अपनी शेप पूरी लूज़ कर चुके हैं, वो टेढ़े मेढ़े हैं टू बी ऑनेस्ट। सिर्फ दो एब्स इनके ऊपर के दिखते हैं। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो मायने तब रखती हैं अगर कोई bodybuilder स्टेज पर कम्पीट करने के लिए उतरने वाला हो। लेकिन phil Heath अब हो चुके हैं एक तरह से रिटायर्ड। हाल ही में phil Heath को हॉल ऑफ फेम का दर्जा दिया गया mr olympia के अंदर। और phil Heath के लिए मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, ये अपने बहुत ही एक अब अच्छा टाइम एंजॉय कर रहे हैं, गुड टाइम एंजॉय करने वाली बात होती है ना। जिम के अंदर दिखते हैं, TRAINING करते हैं, एक अच्छा साइज़ इन्होंने मेंटेन कर रखा है। हाल ही में स्टोरीज़ के अंदर भी हमें TRAINING करते हुए नजर आया और ये बताया इन्होंने कि ये जाने वाले हैं एक पॉडकास्ट के अंदर, मतलब एक काफ़ी अच्छा पॉडकास्ट करने वाले हैं ब्रूस ली की बेटी के साथ में। तो phil Heath इन चीज़ों को अब एंजॉय कर रहे हैं, लाइफ का अपना वो एस्पेक्ट दुनिया के आगे रख रहे हैं जो उन्होंने TRAINING करते दौरान कभी नहीं बताया था। चीज़ों को खुल के बताते हैं, स्टेरॉइड्स भी लेते हैं तो वो भी बता देते हैं मैं क्या क्या इस्तेमाल करा करता था। हर चीज़ पर अब वो खुल के बात करने के लिए तैयार हैं, पहले ये चीज़ें नहीं हुआ करती थी। तो मैंने बताया ना, phil Heath अब एक बहुत अलग लेवल पे है। एक ही चीज़ है इनके साथ में, नथिंग टू प्रूव, यानी दुनिया के आगे कुछ साबित नहीं करना, क्योंकि सेवन सैंडोज हैं इनके पास। हालांकि एक बहुत ही बुरी चीज़ फैंस के साथ ये हुई कि उनको phil Heath की एक रिटायरमेंट स्पीच देखने के लिए नहीं मिली, जैसे इस साल हमने क्रिस बमस्टेड को रिटायरमेंट स्पीच देते हुए देखा। Phil Heath के साथ वो चीज़ें नहीं हो पाई, एक तरह से एक्सीडेंटली रिटायर हो गए, पता भी नहीं था कि अब ये Olympia स्टेज पे वापस कभी आएंगे नहीं। और phil Heath ने लास्ट ईयर कंप्लीटली एक हिंट दे भी दिया था कि अब मैं रिटायर्ड ही हूँ और बस अपने अच्छे टाइम्स को ये और ज़्यादा अच्छा बनाने की अभी कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरीके से इनका ये फिजिक अपडेट दिखाई दे रहा है। मैं तो बोलूँगा एक बहुत अच्छी फिजिक है।
इसको हम जज ना करें तो बेहतर है। एक हेल्दी फिजिक है, सबसे पहली बात वो मायने रखती है। क्या phil Heath हेल्दी है? यस, ये कहते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा हेल्दी हूँ और मैं बहुत अच्छी ज़िंदगी अपनी इस टाइम पर जी रहा हूँ, यही मायने रखता है। बाकी ये इनका अपडेट था और ओपिनियंस तो डेफिनेटली आने ही है। तो ये है seven time mister Olympia Phil Heath की फिजिक। इनके बाद अगर हम चलते हैं दोस्तों तो एक और एथलीट आ जाते हैं जो एक्चुअली में माने तो जा रहे थे कि रिटायर्ड हो चुके हैं, लेकिन यार उनकी बढ़ती हुई फिजिक ने ना अभी बहुत लोगों को हिलाना शुरू कर दिया है। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ रोली विंकलार की। डच bodybuilder रोली विंकलार सैंतालीस साल यानी 47 ईयर्स के हो चुके हैं। देखा जाए तो phil Heath से तीन साल ये बड़े हैं और इस वक्त हमें ये ऐसी शेप में दिखाई दे रहे हैं। मैं बता देना चाहता हूँ दोस्तों, ये बिल्कुल इनका अभी का अपडेट है, वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उससे ग्यारह घंटे पहले इनका ये TRAINING वीडियो रिलीज हुआ था। इसमें रोली बैक ट्रेन कर रहे हैं और हमें ये मच राउंडेड शोल्डर्स के साथ दिखाई दे रहे हैं। रोली के आर्म्स, ट्राइसेप्स भी आपको बहुत बड़े दिखेंगे इसमें और ऐसा लग रहा है मानो वजन उठाने में इनको थोड़ी सी तकलीफ हो रही है, मतलब अच्छा वजन लिफ्ट भी कर रहे हैं। विंकलार के बॉडी बिल्डिंग करियर में इनके बाइसेप्स और ट्राइसेप्स बहुत बड़ी इनकी खूबी रहे हैं और साथ ही साथ खूबी रहे हैं इनके शोल्डर्स भी। बीच में देखा जा रहा था अभी से, अगर आप कुछ टाइम पहले इनकी फोटोज स्क्रॉल करके देखोगे आपको ये दिखाई देगा रोली कितने ज़्यादा छोटे हो चुके थे, कंप्लीटली साइज लूज करके बहुत ही अच्छे तरीके से अपने रिटायरमेंट फेज को एंजॉय करते हुए ये नजर आ रहे थे। सबको यही लग रहा था कि ये भी रिटायर्ड हैं, पर अभी जिस तरीके की फिजिक इन्होंने दिखा दी है ना, बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि ये वापस आ सकते हैं और कई सारे लोगों ने पहले ही हिंट देना शुरू कर दिया 2025 Olympia कमबैक, मतलब लोगों ने पहले ही डिसाइड कर लिया कि ये आ सकते हैं। और यार देखो, हर कोई एज अ फ़ैन तो देखना चाहेगा इनको वापस से, क्योंकि जब भी कभी पुराना कोई एथलीट स्पोर्ट में वापस आता है ना तो वो उस स्पोर्ट के लिए बहुत अच्छा होता है। उस एथलीट की हाइप तो डेफिनेटली बढ़ती है, पर उस स्पोर्ट में बहुत सारे लोग फिर टिकट खरीद कर उसको देखने जाते हैं। ऑल दो उनको पता है कि वो एथलीट अब कम्पीट करने पे उतना ज़्यादा ऊपर नहीं रहा, उस लेवल पे कम्पीट नहीं कर सकता आज के टॉप प्रोज के साथ में, बट फिर भी देखने जाते हैं क्योंकि एक वो रिस्पेक्ट होती है, एक वो पुराना आप समझ लो कि नॉस्टैल्जिया फीलिंग समझ लो, वो आ जाती है कि यार ये एथलीट वापस आया अपने टाइम में तो बहुत खतरनाक था, आज के एथलीट्स को देखते हैं कैसे चैलेंज करता है। ऑल दो हमें पता है पुराना एथलीट जब भी कभी लौटेगा वो उतनी लंबी TRAINING नहीं कर रहा, उतने समय से TRAINING नहीं कर रहा, वो तो ऑफ चल रहा था, तो छः महीने की सात महीने की TRAINING करके वो कभी भी उतना अच्छा नहीं दिख सकता जो अभी के करंट एथलीट्स कई सालों की मेहनत करने के बाद अच्छे दिख रहे हैं। तो विंकलार अगर आने का डिसाइड भी करते हैं ना नेक्स्ट ईयर, तो डेफिनेटली उस शेप में उस साइज में हमें नहीं दिखेंगे, पर हाँ अगर ये वापस आते हैं बहुत अच्छा होगा इनके लिए भी और स्पोर्ट के लिए भी। हम तो एक्चुअली में देखना चाहेंगे इनको वापस से आते हुए और कम्पीट करते हुए देखना। तो ये एक कमबैक का इनका हिंट दिया जा रहा है और वो हिंट देने वाले हम ही लोग हैं। हम ही लोग कमेंट में जा जाके लिख रहे हैं कि 2025 कमबैक, बैक टू साइज और रोली विंकलार अब वापस आ सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो बहुत सारी चीज़ें इनके साथ में अब अच्छी हो चुकी है। और दूसरी बात ये थी एक बहुत बड़ी कि इनके साथ में शोल्डर इंजरी हो गई थी जिसकी वजह से ये गेम से आउट हुए थे। ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न था, अचानक जाना पड़ा। हो सकता है अब ये बिल्कुल ही हील दिखाई तो दे रहे हैं TRAINING करते हुए, तो अभी अपनी शोल्डर इंजरी को काफ़ी ज़्यादा ठीक कर चुके हैं, तो इसीलिए हो सकता है कि हमें अगले साल के सीज़न में ये दिखाई दे जाएँ, किसी भी शो में दिखाई दे। बस हम चाहते हैं एक बार विंकलार ज़रूर से दिखाई दे।
इनकी अच्छी पॉपुलैरिटी है। और क्या पता दोस्तों अगले साल बिग रैमी भी वापस आ जाए। ये सब बातें सोच के कुछ नहीं होता, बस मन में लड्डू फूटते हैं। चलो दोस्तों इसके बाद हम चलते हैं अगले अपडेट पे, और ये आता है टायलर मैनियन के ऊपर, ifbb के ऊपर। एक्चुअली में ifbb ने अभी ऑफिशियल आंसर दे दिया है कि क्यों इस साल hadi choopan हारे और samson dauda जीते। मैं आपको एक चीज़ बहुत क्लियर कर देना चाहता हूँ, इस वाले अपडेट के अंदर ना मैं सिर्फ आपको एक तरह से ट्रेलर दिखाने जा रहा हूँ। पूरी फिल्म मैंने बनाई है और वो फिल्म एक तरह से वो वीडियो कंप्लीटली इसी चीज़ के ऊपर होगी, हार्डी वर्सेस सैमसन, क्या बोलना रहा टायलर मैनियन का, ये पूरी वीडियो अच्छी खासी आएगी इसके बाद में। यहाँ पर मैं आपको ना ऊपर ऊपर की बातें बता देता हूँ। टायलर मैनियन ने ये बोला कि hadi choopan ने यहाँ पर तीन पोजेस जीते हैं सिर्फ, जो थे back lat spread, side tricep और एब्डोमिनल्स एंड थाई। इसके अलावा उन्होंने पांच पोजेस, बचे हुए पांच पोजेस samson dauda को दिए। तो इस तरीके से यहाँ पर samson dauda इस साल के mr.olympia बने। लेकिन अब समझ में ये बात नहीं आती है, अगर इन दोनों में सैमसन ऊपर थे तो प्री जजिंग के अंदर इन दोनों के स्कोर्स कैसे टाई हो गए? इससे तो यही समझ आता है कि तीन और पाँच का ये जो डिफरेंस टायलर मैनियन बता रहे हैं ये इनकी सोच थी, सारे जजेस की सोच नहीं थी। बाकी जजेस एक्चुअली में इन दोनों को बराबर रखते हैं, हार्डी और सैमसन को कई सारे पोजेज में, इसीलिए इनके स्कोर्स टाई हो सकते हैं। वैसे तो मैथमेटिकली ये भी पॉसिबल नहीं है, मैंने इससे पहले आपको बता दिया। और बहुत सारे अलग अलग लोग एग्जाम्पल्स ज़रूर दे रहे हैं कि स्कोर्स इसलिए टाई हो सकते हैं कि हार्डी को शायद तीन पॉइंट्स दे दिए हो, जजेस ने तीसरे नंबर पे रख दिया हो, हार्डी को शायद चौथे नंबर पे रख दिया हो। ये पॉसिबिलिटीज़ आप ही लोग बता रहे हो। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, फिर से याद दिला दूँ, जजेस ifbb के अंदर दो हाइज और दो लोज पॉइंट्स को निकाल देते हैं। यानी किसी ने अगर हार्डी को फिफ्थ या थर्ड नंबर पे भी रखा होगा, उस जज के पॉइंट को ही निकाल दिया जाएगा, वो पॉसिबिलिटी ही रूल आउट कर दी जाएगी। और ऐसा करा जाता है चार जजेस के साथ में, इसीलिए पैनल पे नौ जजेस बैठते हैं और सिर्फ स्कोर्स काउंट होते हैं पांच के। इसीलिए इसीलिए सिर्फ ifbb के अंदर एक्सट्रीम स्कोरिंग पॉसिबल नहीं है। एक्सट्रीम स्कोरिंग मतलब ये पॉसिबल नहीं है कि एक जज ने डायरेक्ट को दो नंबर पे रख दिया और किसी जज ने डायरेक्ट को चार नंबर पे रख दिया हो। अगर कोई जज ऐसा करेगा तो उसको निकाल दिया जाएगा बाहर, मतलब उसके स्कोर्स ही काउंट नहीं होंगे। और ऐसा भी नहीं हो सकता कि मार्टिन फिट्सवाटर को कई सारे जजेस ने पाँच नंबर पे रख दिया है और कंपेयर उनको टॉप थ्री एथलीट्स के साथ में करवाया जा रहा है। इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये भी कमेंट करा है। तो ये चीज़ें पॉसिबल है ही नहीं। लॉजिकल थिंकिंग अगर आप अप्लाई करो, एक एथलीट को पाँचवें नंबर पर रखोगे और कंपेयर करवाओगे टॉप थ्री वाले के साथ में, जिसको चौथे पे रखा है उसको कंपेयर नहीं करवाना चाहिए था, पांचवें वाले को करवाओगे। तो ये चीज़ें बहुत सारे आप लोगों को पता है, आप लोग जवाब क्यों दे रहे हो, आपका सोचना अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। प्रॉब्लम यह है कि ये जवाब जो आप दे रहे हो देना चाहिए था टायलर मैनियन को। उन्होंने तो पॉइंट्स ब्रेकडाउन पे कोई बात ही नहीं करी, पूरा ये समझा दिया, लेकिन पॉइंट ब्रेकडाउन एक भी नहीं दिया। टायलर की इस पूरी की पूरी बात को मैं अच्छे से खोल के आपके सामने रखूंगा इससे अगली वीडियो में। वो एक डिफरेंट वीडियो होगी। ये वाले पॉइंट्स जो मैंने अभी दो रखे ना, तीन और पाँच वाले और स्कोर कार्ड्स वाले, ये तो होंगे ही नहीं, कुछ नया ही देने वाला हूँ मैं आप लोगों को बिल्कुल। तो ये था इनका आ, कहना, ऑफिशियल आंसर यही आया है। स्कोर कार्ड ग्लिच के ऊपर इनका अभी भी कुछ नहीं कहना है। इसके बाद अगर हम चलते हैं तो यहाँ पर आखिरी अपडेट आ जाता है AMIT AGRE के ऊपर। AMIT AGRE ने हाल ही में अपनी ये फिजिक दिखाई। आ, अभी से लगभग एक दिन पहले हमें ये बैक डबल बाइसेप अपना शॉट दिखाते हुए नजर आए, जिसके अंदर एक बहुत ही ज़्यादा थिक बैक आप देख सकते हो, एक वाइड बैक आप इनकी तरफ से देख सकते हो।
अमित साथ ही साथ हमें TRAINING करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं, तो सामने से इनकी बॉडी भी हमें एकदम क्लियर है। अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ, वैसे बहुत सारे लोग ऑलरेडी जानते हैं कि AMIT AGRE खेलने वाले हैं अब से चौदह दिन बाद कजाकिस्तान pro, तो ये फोर्टीन डेज आउट की इनकी फिजिक है। साथ ही साथ एक दो दिन पहले भी इन्होंने बहुत तगड़ी अपनी स्ट्राइटेड फिजिक दिखाई थी, एक तरह से मोस्ट मस्कुलर हिट करते हुए, जिसके अंदर इनकी डेल्ट्स के अंदर आने वाले स्ट्राइएशंस और चेस्ट में पड़ते हुए फाइबर्स हम क्लियरली देख सकते हैं। अमित की यही तो खासियत है, यही तो चीज़ दिखा करके स्टेज पर वो शोज जीत जाते हैं। कंप्लीट इनकी फिजिक है, चेस्ट के अंदर फुलनेस बहुत अच्छी, शोल्डर्स के अंदर राउंडनेस बहुत अच्छी और इन दोनों मसल्स के अंदर डेंसिटी बहुत अच्छी। अमित का ओवरऑल बॉडी शॉट फ्रंट से बहुत इसलिए गजब निकल के आता है। बैक भी इनकी अच्छी आती है, पर इस बार लग रहा है कि शायद ये पहले से बेटर परफॉर्म कर सकते हैं कजाकिस्तान pro में, हमें पता लगेगा चौदह दिन बाद ही। लेकिन साथ ही साथ अमित अकेले तो कम्पीट करने नहीं वाले हैं, इनके साथ में यहाँ पर खेलने वाले हैं अनीक घोष। तो हमारे दो इंडियन एथलीट्स इस कजाकिस्तान pro में हमें खेलते हुए दिखाई देंगे। अब अमित ने तो अपनी बॉडी क्लियरली दिखा दी, बट अनीक की तरफ से अभी तक भी हमें कोई अपडेट नहीं आया जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये जो आप इनका अपडेट सामने देख रहे हो ये पाँच अक्टूबर का आया हुआ है, तो अभी ये कैसे दिख रहे हैं ये हमें नहीं पता। होपफुली बहुत तगड़े दिख रहे होंगे, तो मुझे लग रहा है ये सरप्राइज रखने के चक्कर में है, बट फिर भी अभी कहीं ना कहीं दिखाएंगे ज़रूर, एक आध बार तो अपनी फिजिक दिखाई देंगे कजाकिस्तान pro से पहले। मुझे तो हैरानी ये देख के हो रही है कि ये किस तरीके के जिम में ट्रेन करते हैं। ये कितना बेसिक लेवल का जिम है देख रहे हो आपके यहाँ पे शायद सबसे सस्ता जिम इसी तरीके का दिखता होगा, क्योंकि नॉर्मली ये जिम्स बिल्कुल ही बेसिक लेवल के होते हैं जिनमें कि मशीन्स भी ठीक से प्रॉपर नहीं होती है, वज़न भी उतना नहीं होता है और चीज़ें उतनी ज़्यादा टॉप क्वालिटी इक्विपमेंट्स वाली नहीं होती है जो एनी टाइम फिटनेस या महंगे महंगे आप जिम ब्रांचेज में देखते हो। ये वैसे वाला जिम नहीं है, बट ये वही जिम होते हैं जिनके अंदर आपको जे कटलर की फोटो दिखती है जैसे इनके जिम में दिख रही है। ये वही जिम होते हैं जिनमें आपको रॉनी कोलमैन की, roelly winklaar की, आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर की फोटोज़ दिखती हैं। महंगे जिम्स में मैं ये सब पोस्टर्स तो नहीं देखता, आजकल वैसे भी कमी देखने को मिलते हैं। अब मैं डेफिनेटली इनको कोई ग्लोरीफाई करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, बट इन जिम्स का एक अलग फील होता है। डेफिनेटली अच्छे जिम, मॉडर्न जिम जो होते हैं, बढ़िया महंगी आपको फीस भर के वहाँ पर जाना पड़ता है, वो अपनी जगह होते हैं, उनका कोई मुकाबला नहीं है, मैं मानता हूँ। लेकिन इस चीज़ से ये तो समझ में आ जाता है कि जैसे अनीक घोष अपनी फिजिक लेकर के आते हैं, ऐसे जिम्स में ये ट्रेन करके बना पा रहे हैं, वो बन सकती है, पॉसिबल है। आज अनीक घोष एक ऐसी फिजिक कैरी करते हैं जो दुबई pro के अंदर सबसे ऊपर रैंक कर गई थी, सारे मेंस फिजिक एथलीट से ऊपर इनकी प्लेसिंग आई थी एट्थ। इनके बाद यहाँ पर राहुल फिटनेस आए थे। अनीक घोष एक आज अपने देश के top notch men's physique athlete है, इससे कोई आ, मना नहीं कर सकता, और तब भी इस तरीके के जिम्स में जाकर के TRAINING कर लेते हैं। अब इसका मतलब मेरा ये कहने का नहीं है कि ये सिर्फ इसी जिम में जाते हैं, ये अच्छे अच्छे जिम्स में भी जाते हैं। क्यों नहीं अफोर्ड कर सकते भाई, इतने बड़े एथलीट हैं तो क्या अफोर्ड नहीं कर सकते होंगे? जाते हैं डिफरेंट जिम्स में। इसलिए मैंने इनको बोला, मैं इनको कोई ग्लोरीफाई नहीं कर रहा हूँ, ये तो बहुत जिम्स में भी जाते ही हैं, सारे एथलीट्स का ऐसा ही होता है, लेकिन इस जिम में भी TRAINING कर पा रहे हैं, ये चीज़ मुझे थोड़ी सी हैरान ज़रूर करती है।
यहाँ पर इनकी फिजिक अभी प्रॉपरली हमें नहीं दिखाई दी, बस ये अपडेट ही था इनका TRAINING करते हुए का। तो ये दोनों एथलीट्स एक साथ आएंगे कजाकिस्तान में, देखते हैं यार इनके साथ में क्या होता है, या जजेस इनके साथ भी वही हरकत करते हैं जो राहुल के साथ करी थी अभी से कुछ टाइम पहले हांगकांग के अंदर, क्योंकि चीज़ें वैसी नहीं जाती है हमारे इंडियन एथलीट्स के साथ में जैसा वो एक्सपेक्ट करके जाते हैं इन शोज़ में, और जजेस कंप्लीटली एक ऐसा फीडबैक दे देते हैं जो बिल्कुल ही आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट समझ ही नहीं आता कि भाई क्या सोच के दिया। जैसे कि हमें याद है राहुल के साथ जजेस ने बोला था कि आपका मिड सेक्शन उतना ज़्यादा क्रिस्प नहीं था, और ये हांगकांग की बात है, जबकि राहुल का सबसे ज़्यादा क्रिस्प मिड सेक्शन इसी वाले शो में देखने के लिए मिला, एक बेस्ट मिड सेक्शन था। तो पता नहीं यार, होप तो यही करते हैं कि अनीक के साथ में और अमित के साथ में ऐसा ना हो। बाकी अगर फिर भी होता है तो बैकअप के लिए हमेशा शेरू क्लासिक रहता ही है, जो अभी दिसंबर में होगा, उसमें तो डेफिनेटली फिर हमें ये दो एथलीट्स दिख ही जाएंगे कम्पीट करते हुए। देखते हैं यार ये बाहर जा करके कुछ बढ़िया करके आए। अपनी तरफ से हमारे एथलीट्स वैसे हमेशा कोशिश बढ़िया करते ही है, रिजल्ट सामने वालों के हाथ में होते हैं ना, जजेस के हाथ में, उसमें कोई बस नहीं चलता। देखते हैं कैसी ये लोग फिजिक दिखाते हैं, बस ये अपनी तरफ से बेस्ट आए, हम लोग इतनी ही उम्मीद कर सकते हैं, और I think आएंगे। दोनों को बेस्ट ऑफ लक, बहुत ज़बरदस्त हमारे एथलीट्स हैं। अभी के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून, गुड बाय, शुक्रिया।